Azamgarh Lok Sabha उपचुनाव में हार जाने के बाद भी गुड्डू जमाली को सुर्खियों में बने रहना बहुत मायने रखता है। वहीं बसपा अध्यक्ष मायावती ने किया तारीफ। मायावती ने कहा, श्री शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली आदि ने आजमगढ़ में लोकसभा उपचुनाव जिस संघर्ष व दिलेरी के साथ लड़ा है, उसे आगे दो हज़ार चौबीस में लोकसभा आम चुनाव तक जारी रखने का संकल्प लिया है। वहीं आपको बता दें कि बीएसपी अध्यक्ष मायावती ने कहा, बहुजन समाज पार्टी के सभी छोटे बड़े कार्यकर्ताओं, पदाधिकारियों तथा पार्टी प्रत्याशी श्री शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली आदि ने आजमगढ़ लोकसभा उपचुनाव जिस संघर्ष व दिलेरी के साथ लड़ा है, उसे आगे दो हज़ार चौबीस लोकसभा आम चुनाव तक जारी रखने के संकल्प के तहत चुनावी मुस्तैदी यथावत बनाए रखना भी जरूरी है। वहीं मायावती ने आगे लिखते हुए कहा कि सिर्फ आजमगढ़ ही नहीं बल्कि बहुजन समाज पार्टी की पूरे उत्तर प्रदेश में दो हज़ार चौबीस लोकसभा उपचुनाव के लिए जमीनी तैयारी को वोट में बदलने हेतु भी संघर्ष का प्रयास लगातार जारी रखना है। वहीं आगे मायावती ने कहा कि इस क्रम में एक समुदाय विशेष को आगे होने वाले सभी चुनाव में गुमराह होने से बचाना भी बहुत जरूरी है। वहीं आपको बता दें, इस वक्त की बड़ी खबर है कि आजमगढ़ लोकसभा उपचुनाव में हार जाने के बाद भी गुड्डू जमाली काफ़ी सुर्खियों में बने हैं। मायावती ने की तारीफ।